तो hello students, Kesariya competition class में आपका एक बार फिर से स्वागत है और हम आपको लेके आ गए हैं भौतिक विज्ञान के पार्ट टू क्वेश्चन सीरीज को लेके, जिसमें प्रीवियस 50 क्वेश्चन का सॉल्यूशन के रूप में आप इसको देख सकते हैं। ग्रुप डी में आने वाले हर प्रकार के क्वेश्चन, जो साइंस का क्वेश्चन होगा उसमें स्पेशली फिजिक्स का जो क्वेश्चन होगा, इसमें न्यूमेरिकल के साथ साथ हम सिलेबस से जोड़कर इसको रखने का प्रयास किए हैं। और आप लोग का सिर्फ इतना आप लोग से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का कोशिश कीजिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के बीच यह क्वेश्चन पहुंच सके ताकि उनको फ़ायदा हो सके। बेशक आपको भी फ़ायदा होगा, ये मेरा विश्वास है, क्योंकि जिस तरीका का क्वेश्चन हम छांट के दे रहे हैं वो क्वेश्चन अब इसमें ऐसा तो नहीं हम स्पष्ट स्क्रीन पर ये लिखे हैं कि ये पांच क्वेश्चन फिक्स है, दस क्वेश्चन फिक्स है या दो क्वेश्चन फिक्स है, लेकिन इतना जान लीजिए कि ये टोटल सीरीज को देख लेने के बाद फिजिक्स से आपका क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, क्योंकि न्यूमेरिकल के साथ साथ हार्ड से हार्ड न्यूमेरिकल और लो से लो न्यूमेरिकल, हर न्यूमेरिकल को जोड़कर हम देने का प्रयास किए हैं। सिलेबस आधारित ही आपको हम फिजिक्स में ये क्वेश्चन देने का प्रयास इसमें कर रहे हैं। इसमें धारा प्रवाह सॉल्यूशन चलता है। तो चलते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन हमारा क्या है। और हमारा मोटो सबसे पहले देख लेते हैं, हमारी परिस्थिति ही हमारा Motivation है, उससे बड़ा मोटिवेटर हमारे लिए और कोई नहीं होता है, यानी हम खुद का मोटिवेट है अगर खुद का परिस्थिति हम समझते हैं तो। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारे स्क्रीन पर, kesariya competition class का। आप लोग इसका सदस्य हैं, आप लोग इसका परिवार हैं और इस kesariya competition class को और आगे बढ़ाइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी करिए और करने की सलाह भी दीजिए ताकि हम ज्यादा लोगों तक पहुंच बना सके, केसरिया ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। चलिए आज हम शुरू करते हैं क्वेश्चन का पहला प्रारूप और पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। इसके पहले ये जानते हैं कि कल हमारा स्वतंत्रता दिवस का पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा, जो कि पूरी तरीका से अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। और हर घर झंडा का जो ऐलान है उसको पूरा कीजिए, खुशी से मनाइए, अमृत महोत्सव का हिस्सा बनिए। हम लोग को बहुत सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि हम लोग इस पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस का हिस्सा है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं स्क्रीन पर, ये रहा, निम्नलिखित युग्मों में से कौन भौतिक राशियों के समान बीमीय सूत्र नहीं होता है, यानी डायमेंशन किसका समान नहीं होता है चारों ऑप्शन में से। देख लेते हैं ऑप्शन की ओर अगर हम ध्यान देते हैं, ऑप्शन की ओर अगर हम लोग ध्यान देते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन ऑप्शन हम लोग ध्यान देंगे कि बल और बल और दाब, बल और दाब के बारे में देख लेते हैं। बल बराबर होता है, अगर हम बल के बारे में लिखें तो बल बराबर होता है F बराबर होता है m इंटू ए, यानी मास इंटू एक्सेलरेशन के रूप में व्यक्त किया जाता है। क्लियर है? तो मास को हम लोग किलोग्राम, एक्सेलरेशन को मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के रूप में व्यक्त करते हैं। और इसका डायमेंशन अगर लिखेंगे तो m मास का होता है m एल एक यहाँ पे है, लेंथ एक है तो इस पर एक दे या ना दे बात बराबर है एल, और टी नीचे है तो ऊपर चला जाएगा, M L T minus two के रूप में होता है बल का। जबकि यहीं पर दाब का देख लेते हैं तो दाब बराबर होता है बल प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल को ही दाब कहा जाता है। तो बल का होता है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, बल का होता है जो कि अभी हम लोग ने लिखा है बल का। और यहाँ बट्टा में क्षेत्रफल भी है तो इसका गुना में क्षेत्रफल मीटर स्क्वायर में दे दीजिए आप। अब इस मीटर स्क्वायर से ये कट जाएगा। अब इसका डायमेंशन लिखेंगे तो एम एल नीचे में एक है तो ऊपर में चला जाएगा तो माइनस वन, टी नीचे में है ऊपर चला जाएगा माइनस टू हो जाएगा, यानी M L minus one T minus two, यानी बल और दाब दोनों का डायमेंशन जो है वो अलग अलग है, एक समान बीमीय सूत्र नहीं होता है। जाहिर सी बात है ऑप्शन बाकी का नहीं देखेंगे हम लोग, इसलिए नहीं देखेंगे कि बाकी सबका समान ही होगा, जब पहला में ही ऑप्शन मुझे मिल गया तो इसी को हम मारेंगे। क्लियर? चलते हैं आगे। आगे दो वेक्टर जिनका मान अलग अलग होता है, दोनों वेक्टर है, दो वेक्टर है, वेक्टर का मतलब होता है सदिश। अब दो सदिश राशि है, सदिश राशि है, अब दोनों का मान अलग अलग अगर दिया हुआ है तो इसमें से क्या नहीं हो सकता है, तो इसमें से उसका परिणामी शून्य कभी भी नहीं हो सकता है। परिणाम जो होगा ना वो कभी भी शून्य नहीं हो सकता है। ऑप्शन आपका सी चला जाएगा। थोड़ा सा देख लेते हैं कि दो वेक्टरों का अलग अलग अगर मान दिया हुआ है तो परिणाम यानी रिजल्टेंट, रिजल्टेंट वैल्यू जो होता है वह under root A square plus B square plus two A B into cos theta होता है। क्लियर? यही रिजल्टेंट का फॉर्मूला के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो इसका परिणामी कभी भी शून्य नहीं हो सकता है, नहीं तो एक मान ए का के जगह पर कोई और, यानी कि मान लिया जाए अगर पांच मान लेते पहला मान, दूसरा मान अगर बीस मान लेते हैं और इस सूत्र पर हम बैठाते हैं तो कभी भी यह परिणाम जो निकलेगा, परिणाम जो निकलेगा, रिजल्टेंट जो निकलेगा वह शून्य नहीं हो सकता है। क्लियर? बढ़े आगे। चलिए, कौन सी वेक्टर राशि इसमें से है, यानी सदिश राशि है। वेक्टर का मतलब सदिश।
सदिश राशि है। सदिश का मतलब दिशा भी होना चाहिए, इसमें दिशा भी होता है और प्लस परिमाण भी होता है। एक निश्चित दिशा में जा रहा है और दिशा में जाते हुए परिणाम ये निकला कि मान लिया जाए ए से बी जा रहा है कोई पिंड, कोई पिंड जा रहा है तो यह दिशा निश्चित ए से बी की ओर ही जा रहा है और उसके साथ परिणाम ये निकला कि मान लिया जाए इसके बीच के दूरी पांच मीटर है तो पांच मीटर की दूरी तय किया है एक निश्चित दिशा में जाते हुए, इसको सदिश राशि कहा जाता है। क्लियर? तो सदिश का मतलब होता है दिशा भी है और परिमाण भी है। तो किसमें दिशा भी होगा और परिमाण भी होगा। तो बल जो होता है वह एक सदिश राशि का उदाहरण होता है। अगर सदिश में देखेंगे और एग्जाम्पल अगर देख लेते हैं सदिश का, तो हम लोग देखते हैं बल, बल आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण, बल, बल आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण, त्वरण, मंदन, विस्थापन, विस्थापन। इसके अलावा और देख लेते हैं तो वेग, संवेग, आवेग। इसके अलावा देख लेते हैं तो विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र, विद्युत तीव्रता, ईटीसी को याद रखेंगे। जबकि अदिश स्केलर की बात करेगा, अदिश राशि की अगर बात करेगा, स्केलर क्वांटिटी की बात करेगा, तो किस इसमें दिशा नहीं होता है, केवल परिमाण होता है। तो कहेंगे चाल बराबर दूरी बट्टा समय होता है। तापमान, द्रव्यमान, आयतन, तापमान, द्रव्यमान, आयतन। इसके अलावा कार्य जब हम करेंगे तो शक्ति लगेगा, और जब शक्ति लगेगा तो शरीर की ऊर्जा खपत हो जाएगी। तो कार्य, शक्ति और ऊर्जा। इसके अलावा विशिष्ट, विशिष्ट ऊष्मा, विद्युत धारा, विद्युत धारा, इसके अलावा कोण, कोण, इसके अलावा कोण के अलावा और याद रखेंगे आवृत्ति, घनत्व और दाब को याद रखेंगे। इतना याद रखेंगे, सदिश अदिश राशि से आपको कहीं भी छूटने वाला नहीं होता है। तो वेक्टर यानी सदिश के अंतर्गत बल आ जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं। सदिश राशि इसमें से कौन सी है जिसकी दिशा भी है और परिमाण दोनों है, वह सदिश राशि में हम चर्चा किए हैं। तो सदिश राशि के अंतर्गत किसको शामिल किया जाता है? कोणीय संवेग। याद कीजिए हम संवेग की चर्चा किए थे, वेग, संवेग और आवेग। तो संवेग में कोणीय संवेग हो या केवल संवेग हो, तो कोणीय संवेग या संवेग जो होगा वो सदिश राशि के अंतर्गत शामिल कर लिया जाएगा। क्लियर है? निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि इसमें से नहीं होती है जिसमें दिशा समान होता है, दिशा होता है, परिमाण भी होता है, उसको सदिश कहा जाता है। तो कौन सा सदिश इसमें से नहीं है? संवेग सदिश है, वेग सदिश है, कोणीय वेग हो या वेग हो दोनों सदिश है, लेकिन द्रव्यमान, तापमान, आयतन ये अदिश राशि के अंतर्गत हम अभी लिखा चुके हैं, तो द्रव्यमान हो जाएगा। क्लियर? किसी सदिश का परिणाम परिमाण कभी नहीं हो सकता है। कोई भी सदिश का परिमाण जो होगा वह ऋणात्मक कभी भी नहीं हो सकता है। सदिश का दिशा जो होता है वह ऋणात्मक हो सकता है, क्योंकि सदिश में दिशा भी होता है और परिमाण भी होता है। तो मान लिया जाए यह दिशा ए से बी की ओर हमें जाना है, क्लियर, ए से बी की ओर हमें जाना है, तो निश्चित तौर पर ये इधर की, इधर से इधर की ओर भी जा सकते हैं। हो सकता है हमारा मन रहे कि ना पहले इधर चले जाते, फिर रास्ता इधर है, इधर से चले आते, फिर इधर चले जाते हैं और फिर सामने से इधर आ जाते हैं। तो इसमें क्या हम देखें कि परिमाण कभी भी ऋणात्मक नहीं हुआ। परिमाण हालांकि दिशा ऋणात्मक हुआ, दिशा हो सकता है इधर जाके, इधर जाके, इधर जाके, इधर आके और तब इधर आके हम जाते, तो दिशा ऋणात्मक हो गया। देखिए यहां थे हम लोग गए यहां, यानी कि विपरीत दिशा में गए, ऋणात्मक दिशा हो गया। लेकिन जब हम यहां पहुंच गए, बी बिंदु पर पहुंचना था और बी बिंदु पर हम किसी भी रास्ते पहुंच गए दिशा को ऋणात्मक लेते हुए भी, तो हम इस दिशा को पहुंच चुके हैं, यहां पर बी पॉइंट पर पहुंच चुके हैं। इसका मतलब परिमाण जो होगा, अगर हम यहां से यहां भी जाते तो इतना ही परिमाण निकलता कि बी पॉइंट पर पहुंच जाते। अगर पीछे से मुड़ के भी आगे गए तो बी पॉइंट पर पहुंच गए हैं। इसका मतलब दिशा तो ऋणात्मक हो सकता है, सदिश में दिशा ऋणात्मक हो सकता है, दिशा ऋणात्मक हो सकता है, हो सकता है, होगा ही यह भी कोई निश्चित नहीं, हो सकता है, लेकिन परिमाण कभी भी ऋणात्मक नहीं हुआ है। देखिए बी पॉइंट पर हम लोग पहुंच ही गए हैं, अतः कभी भी परिमाण ऋणात्मक नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं।
अदिश राशि इसमें से कौन सा है? अभी हम चर्चा कर चुके हैं कि अदिश राशि के अंतर्गत जिसमें दिशा नहीं होता है, तो ऊर्जा में कोई दिशा होता है। अगर आप फल सब्जी किसी भी प्रकार का एनर्जी हम लेंगे तो शरीर में जो ऊर्जा आएगा वह क्या हमारा हाथ में ही ऊर्जा जाएगा, क्या हमारा मुंह में ही ऊर्जा जाएगा या ब्रेन तक ही ऊर्जा जाएगा? वह कोई भी दिशा में, सभी दिशाओं में ऊर्जा जाएगा। क्लियर? अब कहीं भी अगर ऊर्जा हम लगाएंगे भी, अगर एक लकड़ी को उठाने में जो ऊर्जा हम लगा रहे हैं तो ऊर्जा ऐसा नहीं कि एक दिशा में ही केवल लगेगा, लकड़ी के लंबाई के अनुदिश भी लगेगा, चौड़ाई के अनुदिश भी लगेगा, ऊंचाई के अनुदिश भी लगेगा। अतः ऊर्जा जो होता है वह एक अदिश राशि होता है जिसमें दिशा नहीं होता है, लेकिन परिमाण होता है कि ऊर्जा लगाए हैं तो कोई ना कोई कार्य होगा ही होगा। क्लियर? चलिए, अदिश एक प्रमात्रा है जिसमें परिमाण होता है लेकिन उसमें दिशा नहीं होता। अदिश नामे से स्पष्ट है, अदिश यानी दिशा इसमें नहीं है। पृथ्वी वायुमंडल को किस प्रकार पकड़े रहती है? अब देखेंगे पृथ्वी वायुमंडल को पकड़े हुए रहती है तो कैसे पकड़े हुए रहती है? तो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पकड़े हुए रहती है। अब जानते हैं आप कि पृथ्वी के वायुमंडल में कई गैस है, पृथ्वी के वायुमंडल में कई गैस है और वायुमंडल में मौजूद गैसों का कुछ ना कुछ उष्मीय वेग होगा। वायुमंडल में मौजूद जो मौजूद जो गैस है उसमें कुछ ना कुछ उष्मीय वेग है और यह उष्मीय वेग जो है ना वह पृथ्वी के पलायन वेग से, पृथ्वी के पलायन वेग से कम होता है। पृथ्वी पर कोई ना कोई पलायन वेग है और पलायन वेग उसे कहा जाता है जब किसी भी पृथ्वी पर, अगर पृथ्वी के धरातल पर से किसी पिंड को, किसी वस्तु को उस पृथ्वी के पलायन वेग के बराबर बराबर वेग से अगर पिंड हम पृथ्वी से ऊपर की ओर फेंकते हैं तो कभी भी पृथ्वी पर वापस नहीं आ जाएगी, वह पृथ्वी के ऊपर ब्रह्मांड में चली जाएगी। तो यह मौजूद गैस जो वायुमंडल में है उस उसका उष्मीय मान जो होता है वह उसके पृथ्वी के पृथ्वी के पलायन वेग से कम होता है, जिसके कारण से यह पलायित नहीं हो पाता है और वायुमंडल के आसपास ही यह मौजूद रहता है, वह गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। क्लियर? कोई दिक्कत? अगर अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक सेशन को जरूर करते चलिएगा, क्योंकि तभी आप, आप ही एक माध्यम है जो इस वीडियो को इस सॉल्यूशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने का माध्यम है। और अगर आपको अच्छा लगता है तो निश्चित तौर पर आप शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिए। और हो सकता है कि अगर आप सब्सक्राइब आप नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करके और बेल घंटी को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और ज्यादा बेनिफिट आपको महसूस हो। इसके अलावा और भी हम टेस्ट सीरीज लेके आएंगे जो कि थोड़ा सा अगर आप लोग का सपोर्ट रहेगा तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच बनने, बनने का संभावना जरूर रहेगा। तो लाइक जरूर करते रहिएगा। कार के स्टीयरिंग में शामिल होता है, क्या क्या शामिल होता है स्टीयरिंग में? तो कार के स्टीयरिंग में शामिल होता है वह होता है बलों का एक युग्म होता है जो विपरीत दिशाओं में तथा उसी रेखा यानी उसी लाइन पर कार्य करते रहने रहता है, वह स्टीयरिंग कहलाता है। क्लियर। एक लड़के का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तो चंद्रमा पर इसका भार क्या हो जाएगा? तो निकाल लेंगे भाई। चंद्रमा पर लड़के का भार, लड़के का भार आप जानते हैं कि एक बटा छह होता है। किसका छह होता है? तो पृथ्वी पर भार के एक बट्टा छह के बराबर होता है। पृथ्वी के भार के एक बट्टा छह के बराबर होगा चंद्रमा पर उसका भार। तो एक बट्टा छह पृथ्वी पर है कितना? 600 न्यूटन का भार लग रहा है। यहां से यहां कट जाएगा, बराबर आ जाएगा 100 न्यूटन जो होगा वह उस लड़के का चंद्रमा पर भार हो जाएगा। क्लियर? तो 100 न्यूटन हो जाएगा। आगे, कोई वस्तु अधिकतम भारशील कब महसूस करता है? कोई भी वस्तु जो है ना वो निर्वात में भारशील ज्यादा महसूस करेगा। होता क्या है कि निर्वात में कोई उत्क्षेप बल जो होता है, उत्प्लावन बल जो होता है वह नहीं लगता है। निर्वात में कोई भी उत्प्लावन या उत्क्षेप बल जो होता है वह नहीं लगता है, नहीं लगता है, जिसके कारण से कोई भी वस्तु भारहीनता की स्थिति महसूस करता है निर्वात में। न्यूटन या किलोग्राम, न्यूटन प्रति किलोग्राम किसका मात्रक होता है? तो वह मात्रक होता है त्वरण का। त्वरण का मात्रक होता है न्यूटन प्रति किलोग्राम। त्वरण बराबर होता है, देखेंगे तो हम लोग कहते हैं कि F बराबर ma होता है न्यूटन के गति के नियम के अनुसार। अब A बराबर निकालेंगे तो F बटा m हो जाएगा। और F को किसमें व्यक्त करते हैं? न्यूटन में व्यक्त करते हैं कि नहीं? मास जो m है उसको हम लोग किलोग्राम में व्यक्त करते हैं कि नहीं? तो आपका आंसर न्यूटन प्रति किलोग्राम आया कि नहीं, वह त्वरण का हो जाता है।
यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक प्रतिशत घटा दिया जाता है तो जी पर क्या प्रभाव पड़ जाएगा? अगर पृथ्वी पर एक प्रतिशत त्रिज्या घटा दिया जाए या कईयों प्रतिशत त्रिज्या घटा दिया जाए तो जी के मान पर प्रभाव पड़ जाएगा और वह जो प्रभाव पड़ेगा वह जी का मान बढ़ जाता है। अब देखेंगे जी का इफेक्ट किस किस परिस्थिति में होता है। तो सबसे पहले पृथ्वी के सतह से ऊपर और नीचे जाइएगा। पहला कंडीशन है, सभी याद रखिएगा, पृथ्वी के सतह से ऊपर या नीचे जाने पर, ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान घटता है, जी का मान घटता है। दूसरा कंडीशन क्या होता है जी पर? तो विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर जी का मान मान न्यूनतम होता है, न्यूनतम होता है। जबकि ठीक इसका उल्टा ध्रुव पर क्या होता है? जबकि ध्रुवों पर अधिकतम होता है। क्लियर? जी का मान ध्रुवों पर अधिकतम होता है। तीसरा कंडीशन ले लेते हैं तो जी के मान में पृथ्वी का घूर्णन गति अगर बढ़ा दिया जाए, पृथ्वी का घूर्णन गति अगर बढ़ा दिया जाए, घूर्णन गति अगर बढ़ा दिया जाए तो जी का मान कम हो जाता है। घूर्णन गति बढ़ाने पर जी का मान कम हो जाता है। क्लियर? अब इस चौथा कंडीशन में और लिखेंगे तो चौथा कंडीशन में हो जाएगा यदि पृथ्वी अपने वर्तमान कोणीय चाल से, वर्तमान पृथ्वी समझ जाएंगे, वर्तमान कोणीय चाल से, कोणीय चाल से सत्रह गुना अधिक, सत्रह गुना अधिक चाल से अगर चलने लगे, अधिक हो जाए, अधिक हो जाए तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का भार शून्य हो जाएगा। जाए तो भूमध्य रेखा पर, भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु, वस्तु का भार, भार शून्य हो जाएगा। क्लियर है? भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, लेकिन ध्रुव पर रखी वस्तु के भार में कोई परिवर्तन नहीं होगा, यानी जी में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। इससे होगा क्या कि दिन की अवधि जो 24 घंटा की थी वह कम हो जाएगा और मात्र चौरासी मिनट का ही दिन की अवधि हो जाएगा। क्लियर? यदि पृथ्वी, पांचवा कंडीशन में भी और हो जाएगा कि यदि पृथ्वी अपने अक्ष के परितः घूमना बंद कर दे तो वैसा स्थिति में क्या हो जाएगा, तो ध्रुव को छोड़कर से सभी जगह पर जी का मान क्या हो जाएगा, बढ़ जाता है। क्लियर? बढ़े आगे। पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु का भार अगर 29.4 न्यूटन है तो उसका द्रव्यमान कितना हो जाएगा? हम लोग जानते हैं ना फॉर्मूला, F बराबर ma होता है, F बराबर ma होता है। अब देखेंगे F बराबर ma जो होता है तो फोर्स बराबर उसका द्रव्यमान आपसे पूछ रहा है। क्लियर? फोर्स आपको दिया हुआ है 29.4 न्यूटन को फोर्स में व्यक्त किया जाता है, फोर्स जो होता है उसको न्यूटन में व्यक्त किया जाता है। क्लियर? तो 29.4 दिया हुआ है, आपसे मास पूछिए रहा है और ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो होता है, एक्सेलरेशन का मान 9.8 मीटर पर सेकेंड होता है। क्लियर? इसको इससे हटा दीजिए, समझ गए। इसको इससे अगर काट दीजिएगा तो तीन बार में कट जाएगा, यानी m बराबर कितना आ जाएगा, तीन किलोग्राम आ जाएगा। आपका आंसर बी हो जाएगा। एक बल 0.5 किलोग्राम के पिंड में इतना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, बल का मान ज्ञात कीजिए। वही फॉर्मूला लगा देंगे, F बराबर ma के तौर पर। F बराबर आपको निकालना है, बल निकालना है, m का मान दिया हुआ है 0.5 किलोग्राम और एक्सेलरेशन 10 दिया हुआ है। इसको हटा दीजिए, यहाँ पे ये ये कट गया, आपका 5 न्यूटन का आंसर आ गया। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। आगे है कि गेंद के ऊंचाई h पर विराम की स्थिति से फर्श पर गिरती है तो ऊंचाई h बट्टा फोर तक वापस उछलती है। गेंद तथा फर्श के बीच क्या हो सकता है? क्लियर? गेंद और फर्श के बीच क्या हो सकता है, अनुपात में ज्ञात करने के लिए आपको कह रहा है। तो इसमें अनुपात निकाल लेंगे, प्रत्यास प्रत्यावस्थान गुणांक निकाल लेंगे, प्रत्यावस्थान गुणांक, और इसको किससे सूचित किया जाता है, ई से। ई बराबर होता है क्या, यू बट्टा भी होता है, और यू अगर निकल जाएगा, भी अगर निकल जाएगा तो यही ई यानी प्रत्यावस्थान गुणांक होता है, तो दोनों का रेशियो आसानी से निकल जाएगा। देखेंगे कैसे निकालेंगे, भी स्क्वायर बराबर होता है U square plus two A S के तौर पर देखा जाता है। अब देखेंगे भी स्क्वायर बराबर क्या हम लिख सकते हैं यहाँ पे, यू स्क्वायर प्लस टू, और यहाँ ए के स्थान पर हम जी लिख सकते हैं और एस के स्थान पर, एस का मतलब होता है डिस्प्लेसमेंट, तो इसके जगह पर हम एच लिख सकते हैं, डिस्प्लेस एच हाइट है। क्लियर। अब भी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, यू तो जीरो है, कुछ नहीं है, जीरो है, प्लस टू जी, टू टू जी एच इसको हम लिख सकते हैं। अब v बराबर हम लिख सकते हैं टू जी एच का अंडर रूट के रूप में v का मान निकल गया हमारा, निकल गया कि नहीं निकल गया। अब ठीक u का मान निकालेंगे तो क्या निकालेंगे कि v स्क्वायर बराबर u square plus two S, ठीक इस प्रकार से भी इसको भी बैठा लेंगे, u square u square plus two G H भी लिख लेंगे इसको, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे v का मान जो होगा इस बार ये शून्य हो जाएगा, क्लियर। क्यों? क्योंकि तो ऊंचाई h बट्टा फोर तक वापस उछल जाती है। अब देखेंगे यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी जो होगा ऊपर जाके हाइट पर जाके शून्य हो जाएगा, बराबर यू स्क्वायर. अब यू स्क्वायर और ये देखिए उछल के वापस ऊपर जा रहा है, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स के विपरीत जा रहा है, तो यहाँ इसका प्लस जो मान था वो माइनस हो जाएगा क्योंकि ऊंचाई पर ही जा रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की ओर लगता है, जी नीचे की ओर लगता है प्लस हो जाता है, और ये एक्सेलरेशन जो है ऊपर की ओर लग रहा है, ऊपर की ओर उछल के जा रहा है, इसका मतलब है कि यह जो मान होगा वह माइनस में हो जाएगा, अतः इसको हम माइनस टू जी एच लिख सकते हैं। अब यू स्क्वायर बराबर हम कर सकते हैं टू जी एच, क्लियर। अब u बराबर हम कर देंगे, ये देखिए इधर ले आए तो प्लस हो गया। अब u बराबर हम लिख, लोग लिख सकते हैं टू जी एच का अंडर रूट, यू स्क्वायर को हम लोग ऊपर ले आए। एक चीज और देखेंगे कि हाइट जो इसमें था, हाइट जो था वह कितना था, एच बट्टा फोर, हाइट जो था वह एच बट्टा फोर के रूप में था, तो u बराबर हमारा क्या चलाएगा, यहां से थोड़ा सा देखेंगे देखेंगे तो हम लोग लिख सकते हैं इसको यू स्क्वायर बराबर टू जी एच। अब यू स्क्वायर बराबर इसको हम कर सकते हैं टू जी आई एच के जगह पर कितना लिख देंगे, एच बट्टा फोर, एच बट्टा फोर हो गया है। क्लियर, कोई दिक्कत। अब हम u अगर लिखते हैं तो u लिखेंगे हम लोग टू जी गुने एच बट्टा फोर का क्या लिखेंगे, अंडर रूट, इसका इससे कट जाएगा, बट्टा में टू आ जाएगा, यानी u बराबर क्या निकल जाएगा, अंडर रूट जी एच बट्टा टू हो जाएगा, जी एच बट्टा टू हो जाएगा। अब देखिए ये फॉर्मूला पर इसका मान बैठा दीजिए, आपको प्रत्यावस्थान गुणांक पूछ रहा है, यानी E बराबर यू बट्टा भी पूछ रहा है। U का मान आपने निकाल लिया है, U का मान निकाला है वह है जी एच बट्टा टू अंडर रूट में, अब बट्टा में v का मान निकाल लिए टू जी एच। क्लियर है, कोई दिक्कत?
अब देखेंगे इसको इससे काट दीजिए, इसको इससे काट दीजिए, बराबर क्या हम लिख सकते हैं, इसको इससे काट दीजिए। क्लियर, कोई दिक्कत? कट गया दोनों। अब मान जो आपका आ गया वह एक बट्टा टू के रूप में आपका मान आ गया, यानी एक बट्टा टू हो जाता है। इसका टोटल मान जो हो जाएगा वह एक बट्टा टू के रूप में लिखा जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। यू बट्टा भी के मान पर बैठा दिए तो जी एच बट्टा टू हो गया, अब बट्टा में टू हो गया, जी एच से जी एच कट गया, अब बट्टा दो दूना चार हो गया। अब यहां थोड़ा सा समझिएगा, एक बट्टा टू कैसे हो गया, ये जो हम काटे, ये जो हम काटे तो ये क्या हो गया, एक बट्टा चार हो गया, ये वाला इसमें गुना हो गया। क्लियर, जब इसको करेंगे तो, तो ये मान आ गया एक बट्टा टू। अब मान आ गया आपका आंसर। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। आगे एक एलिवेटर जिसका वजन 600 किलोग्राम है, 4.9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के एक त्वरण से एक केबल द्वारा ऊपर की ओर खींचा जाता है, केबल का तनाव लगभग कितना हो जाएगा। अब देखेंगे एलिवेटर पर दो बल कार्य कर रहा है, एलिवेटर पर दो बल कार्य कर रहा है, कौन कौन भाई, तो एलिवेटर का भार नीचे की ओर भी लग रहा है, एलिवेटर का भार नीचे की ओर लग रहा है और केबल का तनाव ऊपर की ओर है। भार नीचे की ओर है एलिवेटर पर, लेकिन केबल का तनाव जो है, भार जो केबल पर है, केबल पर भार जो है वह नीचे की ओर है, लेकिन तनाव जो केबल का है, केबल का तनाव जो है वह क्या है, ऊपर की ओर लग रहा है। तो हम लोग जानते हैं कि सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन अगर लगाएंगे तो हम लोग क्या लगा देंगे, T माइनस एम जी बराबर एम ए होता है। अब T बराबर हम लोग लिख सकते हैं M A plus M G बराबर हो जाएगा, m कॉमन ले लेंगे, a प्लस जी हो जाएगा, a प्लस जी के रूप में हम व्यक्त कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं a प्लस जी। अब देखेंगे हमारा वजन दिया हुआ है, वजन कितना दिया हुआ है, तो वजन हमारा दिया हुआ है नौ सौ, छह सौ, वजन कितना दिया हुआ है, मास कितना दिया हुआ है, तो वो दिया हुआ है 600 किलोग्राम। एक्सेलरेशन कितना दिया हुआ है, तो एक्सेलरेशन के रूप में हम लोग को दिया हुआ है 9.8 होता है। अब प्लस प्लस जी का मान कितना दिया हुआ है, 4.9 दिया हुआ है। दोनों को ऐड कर लेंगे तो नौ आठ सत्रह के साथ बाकी एक, नौ चार तेरह एक, चौदह पॉइंट सात गुना छह सौ हो जाएगा। क्लियर, इसको हटा लेंगे, सुनना, इसको इसको कर लेंगे और अंतिम में जो हम मान निकाल लेंगे वह मान आएगा हमारा लगभग 9000 न्यूटन के बराबर। क्लियर, तनाव जो होगा, टेंशन जो होगा, टी से सूचित किए, टेंशन जो है, तनाव, लगभग 9000 न्यूटन के बराबर होगा, इसको कैलकुलेट करके करेंगे तो। क्लियर? आगे है, एक अंतरिक्ष यात्री पृथ्वी तल की तुलना में चंद्रतल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है, ऐसा वह कैसे कर सकता है? तो चंद्रतल पर गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वह पृथ्वी तल की तुलना में अत्यल्प होता है। गुरुत्वाकर्षण बल एक बट्टा छठा ही होता है, जिसके कारण से छह गुना ज्यादा ऊंची छलांग लगा सकता है चंद्रमा पर। आगे, चंद्रमा की सतह पर क्या हो सकता है? तो चंद्रमा की सतह पर द्रव्यमान तो स्थिर रहता है, द्रव्यमान कहीं भी स्थिर रहता है। द्रव्यमान जो होता है ना, द्रव्यमान जो होता है वह किसी वस्तु, छोटा छोटा पॉइंट को एकदम ध्यान रखेंगे, एग्जाम के अगर अकॉर्डिंग लेते हैं तो छोटी छोटी बात को ध्यान रखेंगे। द्रव्यमान जो होता है वह किसी भी वस्तु में मौजूद में मौजूद द्रव्य की मात्रा को ही हम लोग द्रव्यमान कहते हैं। तो द्रव्यमान स्थिर होता है, कहीं भी जाएंगे तो वह स्वतंत्र होता है, लेकिन भार उसके ग्रेविटेशनल फोर्स पर निर्भर करता है। क्लियर? तो भार बढ़ सकता है और घट सकता है। तो द्रव्यमान स्थिर रहता है और केवल भार में कमी आ जाएगी अगर चंद्रमा पर ले जाएंगे तो। दो किलोग्राम तथा चार किलोग्राम के दो पिंड क्रमशः ए और बी है, सौ मीटर की ऊंचाई पर ये पिंड एक साथ गिराए जाते हैं। तो देखेंगे इसमें थोड़ा सा कंडीशन क्या है कि कोई भी वस्तु हो, कोई भी वस्तु पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। पहली बात ये जानेंगे कि कोई भी वस्तु जो है इसको जब छोड़ा जाएगा तो पृथ्वी की ओर आकर्षित होगा, और जो ये पृथ्वी की ओर आकर्षित होता है तो इसे ही गुरुत्वाकर्षण कहा जाता है। इसी आकर्षण बल के कारण मुक्त रूप से गिरने वाली वस्तु में इस आकर्षण या जो गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है या गुरुत्वाकर्षण तो मुक्त रूप से गिर रही पिंड में एक नियत त्वरण उत्पन्न होता है, और यह नियत त्वरण जो उत्पन्न होता है वह पृथ्वी के केंद्र की ओर लगता है। नियत त्वरण हमेशा पृथ्वी के केंद्र की ओर लगता है, तो यह सभी वस्तु के लिए समान होगा। यह जो नियत त्वरण लगेगा ना पिंड पर, सभी वस्तु के लिए समान होगा, चाहे तो वस्तु इतना बड़ा हो चाहे तो वस्तु इतना बड़ा हो, सभी पर यह त्वरण जो होगा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो होगा, अगर स्वतंत्र रूप से वस्तु गिर रही है निर्वात में, तो ऐसे स्थिति में द्रव्यमान उस पर कोई इफेक्ट नहीं डालेगा कि वस्तु कितना बड़ा है और कितना द्रव्यमान का है। क्लियर? कोई फर्क नहीं पड़ता है। और कितना भी ऊंचाई पर गिराया जाए तो दोनों भी पिंड, दोनों ही पिंड जो होता है, ज्यादा द्रव्यमान वाला भी और कम द्रव्यमान वाला भी, दोनों एक साथ ही पृथ्वी पर पहुंचता है। Clear? Option number C.
किसी वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर W न्यूटन का है, उसका भार पृथ्वी की त्रिज्या की आधी के बराबर ऊंचाई पर कितना हो सकता है? तो हम लोग ऊंचाई निकालने के लिए फॉर्मूला लिखते हैं जी एच। जी एच बराबर होता है जी एम बट्टा आर प्लस एच का होल स्क्वायर। क्लियर, बात समझ में आया? अब जी एच को निकालने के लिए जी एच है तो जी एम बट्टा आर अब प्लस आपको एच कितना दिया हुआ है, पृथ्वी की त्रिज्या की आधी दी हुई है, पृथ्वी की त्रिज्या की आधी आर बट्टा टू होता है, इसका होल स्क्वायर लिख देंगे। अब इसको और कैलकुलेशन करेंगे तो ऊपर में तो जी एम हो ही जाएगा बट्टा, इसका एलसीएम ले लेंगे दो, तो दो आर प्लस आर हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। अब लिखेंगे तो जी एम बट्टा लिख देंगे थ्री आर अब बट्टा टू का होल स्क्वायर। अब इसी को और कैलकुलेशन अगर हम लोग करते हैं तो क्या देखते हैं कि जी एम और जी एच इधर है, हम लोग हाइट निकाल रहे हैं, जी एम बट्टा यह तीन तिया नौ हो जाएगा, तीन तिया नौ आर स्क्वायर अब बट्टा में दो दूना चार। क्लियर, जो स्क्वायर था उसको कर दिए। अब बराबर हम कर सकते हैं फोर जी एम बट्टा नौ आर स्क्वायर, और ये जो देख रहे हैं ना आप, ये जी एम बट्टा आर स्क्वायर जो आप देख रहे हैं, जी एम बट्टा आर स्क्वायर जो आप देख रहे हैं वह गुरुत्वीय त्वरण के बराबर होता है। यह गुरुत्वीय त्वरण यानी जी के बराबर होता है, अतः इसको हम जी मान लेंगे, ये दोनों को जी मान लेंगे, यानी कि फोर बट्टा नाइन जी हम लिख सकते हैं, बट्टा फोर बट्टा नाइन, और जी न्यूटन में दिया हुआ है हमारा डब्लू, तो इसको डब्लू बैठा दीजिए, अतः आपका आंसर चार बट्टा नौ डब्लू। आगे किसी वस्तु को 30 मीटर से गिराने पर 30 सेकेंड समय लगता है, उसी वस्तु को 120 मीटर से गिराने में कितना सेकेंड का समय लग जाएगा? अब देखेंगे हाइट निकालने के लिए h बराबर कर देंगे एक बट्टा two G T square. Clear, G बराबर वन बट्टा टू जी टी स्क्वायर के रूप में हम व्यक्त कर सकते हैं। एच दिया हुआ है, पहला हाइट दिया हुआ है तीस बराबर वन बट्टा टू दिया हुआ है, और जी टी का स्क्वायर लिख देंगे। क्लियर है, इसको इससे गुना कर देंगे तो साठ बट्टा जी बराबर टी का स्क्वायर निकल गया। क्लियर है, अब टी का मान लिखने के लिए साठ बट्टा जी का अंडर रूट में मान बैठा देंगे। अब दूसरा एच निकालेंगे, अगर यह दूसरा हाइट को लेते हैं जो कि 120 मीटर है, बराबर बैठाएंगे तो एक बट्टा टू जी टी स्क्वायर हो जाएगा। हाइट कितना दिया हुआ है 120, और इधर दो आ जाएगा, बराबर इधर जी टी स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस बट्टा जी बराबर टी का स्क्वायर हो जाएगा। अब टी अगर हम लिखेंगे तो 240 बट्टा जी का कितना हो जाएगा, अंडर रूट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्लियर है। अब पूछ रहा है कि कितना समय लगेगा, तो टी वन डैश टी हो जाएगा बट्टा में, बराबर दिया हुआ है कितना, तो टी वन इसको रख लीजिए, ये है, ये तो टी निकलिए गया शुरू में। अब कर दीजिए 240 बट्टा जी अंडर रूट बट्टा कितना हो जाएगा, अंडर रूट साठ बट्टा जी हो जाएगा, क्लियर, साठ बट्टा जी हो जाएगा। अब इसको अगर यदि जो हम करेंगे तो ये ये काट दीजिए, क्लियर, और ये वाला अंडर रूटे में चल जाएगा, चार बार में कट जाएगा, यानी टी वन बट्टा टी का मान कितना चलाएगा, तो मान चलाएगा अंडर रूट फोर मान चलाएगा, यानी T one T dash T बराबर टू हो जाएगा, अतः टी डैश बराबर टू टी के बराबर हो जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत? ये सब न्यूमेरिकल, टिपिकल न्यूमेरिकल है, इस पर ध्यान देने का कोशिश करेंगे बार बार। निश्चित तौर पर आपके एग्जामिनेशन हॉल में पूछ सकता है ये सब क्वेश्चन। हम यही से टोटल छाट के क्वेश्चन दे रहे हैं कि किसी भी तरह से कोई संभावना ना बने कि क्वेश्चन छूटे। बढ़े आगे। एक कण को ऊपर की ओर 29.2 मीटर पर सेकंड की गति से फेंका जाता है, ऊपरी दिशा में जाने वाले उसके समय की गणना कीजिए। ऊपरी दिशा में जाने के लिए समय की गणना करना है। अब देखेंगे v बराबर u प्लस ए टी पर निकाल लेंगे फॉर्मूला पर। अब समय की गणना करना है, यानी t हम लोग को निकालना है। तो v जो है वह दिया हुआ है हम लोग को, फाइनल वेलोसिटी है 39.2 मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है, क्लियर। U बराबर हम लोग को नहीं दिया हुआ है और t हम लोग को निकालना है कि वाट है, जबकि a का मान हम लोग जानते हैं कि जनरली हम लोग 10 रख लेते हैं, या 9.1 होता है या 9.8 होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होबे करता है। अब देखेंगे v का मान दिया हुआ है 39.2 बराबर u 0 है प्लस a 9.8 है, और गुना t का मान निकालना है। अब 29.2 बराबर कितना हो जाएगा, 9.8 अगुने t हो जाएगा। इससे ये वाला कैंसिल हो जाएगा और ये वाला नौ नौ चौ छत्तीस हो जाएगा चार बार में, यानी t बराबर चार सेकेंड का समय हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर।
आगे दिया हुआ एक पिंड को एक मीनार से शून्य वेग के साथ नीचे गिराया जाता है, चार सेकेंड बाद धरातल पर पहुंचता है तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो फॉर्मूला लगाएंगे गति का नियम का, एस बराबर U T plus half A T square का फॉर्मूला निकालेंगे। एस अगर डिस्प्लेसमेंट जो है ये क्या है, डिस्प्लेसमेंट, एस का मान इसमें निकालना है, एस का मान निकालना है, यू का मान दिया हुआ कुछ है ये नहीं है, एस बराबर यू जीरो है और टी हमारा दिया हुआ है कितना चार, बराबर वन बटा टू, ए का मान होता कितना है तो दस रख लेंगे, nine point eight metre per second square होता है, और टी हम लोग को निकालना है, टी निकालना है। अब एस बराबर क्या हो जाएगा, ये तो इसका मान तो शून्य ही हो जाएगा, अतः हम वन बटा टू गुना दस और गुना टी लिख सकते हैं, इसको पांच से काट दीजिए, यानी कि एस जो डिस्प्लेसमेंट होता है, ऊंचाई होता है शून्य वेग के साथ, वेलोसिटी जो दिया हुआ है वह शून्य वेग के साथ चार मीटर चार सेकेंड, सॉरी ये चार सेकेंड टाइम दिया हुआ है, तो यहाँ पे चार मान बैठा दीजिए, सेकेंड के जगह पर चार मान बैठा दीजिए। अतः सेकेंड जो आपका हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट जो आपका हो जाएगा, पांच बार में कर दिया, दो पचे दो पचे दस, पांच चौ बीस, यानी हाइट जो आ जाएगा वह बीस मीटर आ जाएगा। क्लियर, कोई दिक्कत? चलिए, किसी गेंद को पांच मीटर पर सेकेंड के वेग से 19.6 मीटर ऊंचाई पर एक इमारत की छत से अनुप्रस्थ प्रक्षेपित किया जाता है, वह गेंद धरातल पर पहुंचने में कितना समय लगेगी? वही फॉर्मूला, एस बराबर U T plus half A T square का फॉर्मूला लगा देंगे, U plus half A T square का फॉर्मूला अगर हम लगा देते हैं तो फॉर्मूला में क्या हो जाएगा, बराबर, ये नहीं दिख रहा है बढ़िया से, बराबर क्या हो जाएगा, एस बराबर दिया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है कि 19.6 मीटर की ऊंची है, 19.6 मीटर ऊंचा है, यू का मान आपका नहीं दिया हुआ है, यू का मान नहीं आपका दिया हुआ है, जीरो दिया हुआ है, और टी हम लोग का दिया हुआ है कितना, अच्छा टी निकालना है, टी मान दिया हुआ है नहीं है, टी निकालना है, प्लस हाफ ए का मान कितना रख लेंगे हम लोग, दस रख लेंगे, और टी का मान हम लोग को निकालना है। अब 19.6, अब चूंकि ये पॉइंट में है तो ये 10 ना मान के हम लोग 9.8 ही मानेंगे। क्लियर, बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा टू गुना नाइन पॉइंट एट और गुना टी हो जाएगा। इससे इसको हटा दीजिए, इसको इससे काट दीजिए, दो बार में कट जाएगा, कटेगा कि नहीं कटेगा? अब ये वाला बट्टा उधर चला जाएगा, यानी कि आपका ये जो बट्टा था ये इधर चला आएगा, दो बराबर एक बटा दो टू टी है, अतः टी बराबर कितना हो जाएगा, दो दूना चार सेकेंड का समय लग जाएगा, दो दूना चार सेकेंड का हम लोग का टाइम लग जाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत ऑप्शन में आपका नहीं है। अच्छा, U T plus half A T square होता है ना, तो ए टी स्क्वायर को टी स्क्वायर के रूप में व्यक्त करेंगे और टी का मान जब निकालेंगे तो रूट चार यानी दो मान हो जाएगा। क्लियर, तो आंसर हो जाएगा दो सेकेंड। क्लियर, कोई दिक्कत? आगे है, यदि अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वरोही के गिरने की आशंका का कारण क्या होता है? तो विश्राम का जड़त्व। विश्राम के जड़त्व के कारण अश्वरोही, अश्व जब आगे की ओर चलता है तो हमारा शरीर जो होता है वह अस्थायी जड़त्व के अंतर्गत आ जाता है, जिसके कारण से वह अस्थायी ही रहना चाहता है। जड़त्व कहता ही है कि कोई भी पिंड या तो अपनी अवस्था को बनाए रखना चाहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल आरोपित न किया गया हो, तो विश्राम जड़त्व के कारण वह पीछे की ओर गिर जाता है। यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए तो गुरुत्वीय त्वरण जो होगा वह क्या हो सकता है? गुरुत्वीय त्वरण क्या हो जाएगा? तो गेंद के गति के विपरीत दिशा में। अब देखेंगे, गेंद को ऊपर फेंकिएगा, गेंद को ऊपर फेंकिएगा, ऊपर जा रहा है, तो गुरुत्वीय त्वरण जो होता है वह हमेशा वस्तु के, देखेंगे हमेशा पृथ्वी के केंद्र की ओर लगने वाला बल होता है, जिसे गुरुत्वीय त्वरण कहा जाता है। केंद्र की ओर लगता है, तो ऊपर की ओर जब यह बॉल जा रही है, ऊपर की ओर बॉल जा रही है, तो गुरुत्वीय त्वरण जो होगा हमेशा बॉल किधर हो जाए, हमेशा पृथ्वी की ओर गुरुत्वीय त्वरण लगाता है। तो गेंद के गति के, गति तो ऊपर की ओर कर रहा है, तो गति के विपरीत दिशा में गुरुत्वीय त्वरण होगा। आगे, कोई साइकिल सवार किसी मोड़ में घूमता है तो वह क्या होता है? साइकिल सवार पर सवारी जो होता है मोड़ में घूमने के लिए वह क्या करता है? तो भीतर की ओर झुक जाता है, भीतर की ओर झुक जाता है और गति कम कर लेता है। दोनों चीज याद रखेंगे, भीतर की ओर झुकता है और गति को कम करता है, गति को कम करता है। ऐसा यह क्यों करता है? क्योंकि यह अभिकेंद्रीय बल को प्राप्त करना चाहता है, अभिकेंद्रीय बल को प्राप्त करना चाहता है ताकि यह बैलेंस अवस्था में बना हुआ रह जाए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक साइकिल सवार जब साइकिल चालक जब मोड़ पर चलता है तो अंदर की ओर लटकता है, जबकि कार का चालक उसी मोड़ पर बाहर को धकेला हुआ महसूस करता है। ऐसा क्यों होता है? थोड़ा सा कंसेप्ट समझेंगे। होता क्या है कि साइकिल सवार जो होता है ना, वो साइकिल सवार अभिकेंद्रीय बल को प्राप्त करता है वह अपने चक्का से और सड़क के घर्षण से अभिकेंद्रीय बल प्राप्त करता है, क्योंकि साइकिल सवारी का क्योंकि साइकिल सवारी का कोई भी शरीर का हिस्सा जो होता है वह सड़क से लगा हुआ नहीं होता है। सड़क से लगा हुआ होता है साइकिल का चक्का, साइकिल का चक्का। और इस साइकिल के चक्का और सड़क के बीच सड़क से एक प्रकार का अभिकेंद्रीय बल प्राप्त होता है और उसको बैलेंस करने के लिए, अभिकेंद्रीय बल को बैलेंस करने के लिए साइकिल सवारी केंद्र की ओर मुड़ जाता है। क्लियर? लेकिन वहीं पर, वही मोड़ पर एक कार का चालक क्या होता है कि कार जब चालक चा, गाड़ी चलाता है तो उसका पैर का निचला हिस्सा, कहेंगे धड़ का निचला हिस्सा जो होता है वह कार के संपर्क में होता है, कार से संपर्कित होता है, कार के संपर्क में होता है, जिसके कारण से वह कार के साथ जब केंद्र की ओर कार जाता है, मुड़ते समय केंद्र की ओर जाता है तो उसका धड़ का निचला हिस्सा तो कार के संपर्क में होने के कारण मुड़ जाता है, लेकिन धड़ का ऊपर का हिस्सा जो होता है वह किसी भी प्रकार से संकर्पित संपर्कित नहीं होता है। अब जब वह संपर्क नहीं कर रहा है किसी कार से, जिसके कारण से वह उसके अनुसार, कार के अनुसार वह केंद्र की ओर नहीं मुड़ सकेगा, क्योंकि वह अपने स्थिति को बनाए हुए रह सकेगा। धड़ जो है अपने स्थिति को बनाए रखेगा, लेकिन सम, हमारा धड़ के नीचे का हिस्सा तो संपर्क में कार का है, तो कार जिधर मुड़ेगा उधर मुड़ जाएगा, लेकिन धड़ अपना स्थायित्व को बनाए हुए रखना चाहता है, जिसके कारण से कार कार मुड़ भी जाएगी तो ऊपर वाला ये जो धड़ है यह अपना स्थिति को यहीं पर बनाए रखती है, कार यहाँ पर मुड़ गया है तो यह बाहर की ओर धकेला हुआ महसूस करता है। क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, साइकिल सवार और कार का चालक दोनों ही केंद्रीय बल महसूस करता है, जिसके कारण से। क्लियर? वॉशिंग मशीन की कार्य प्रणाली निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो वह अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है वॉशिंग मशीन का। आगे, शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु की क्या हो सकती है? अब शून्य में स्वतंत्र रूप से वस्तु, अभी क्वेश्चन आ चुका है। अब स्वतंत्र है, शून्य है, यानी निर्वात है, माध्यम क्या है? निर्वात है। और यहां से वस्तु नीचे की ओर गिर रही है। अब वस्तु का द्रव्यमान कुछ भी हो, इतना बड़ा वस्तु गिरे चाहे इतना बड़ा वस्तु गिरे, क्लियर। त्वरण जो होता है वह पृथ्वी के केंद्र की ओर त्वरण कर लगता है। यह एक प्रकार का फोर्स होता है जो पृथ्वी के केंद्र की ओर लगता है। तो शून्य में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु का त्वरण क्या होगा? समान ही होगा। क्लियर। अब चाहे तो वस्तु कितना भी द्रव्यमान का क्यों ना हो।
क्रिकेट का खिलाड़ी तेजी से आती हुई बॉल को क्यों अपने हाथ को पीछे खींचकर पकड़ लेता है? ऐसा वह इसलिए करता है, क्रिकेट का खिलाड़ी इसलिए ऐसा करता है, क्यों? क्योंकि वह संवेग को एकाएक स्थिर कर देगा। अब ये बॉल है, क्लियर। अब बॉल कुछ ना कुछ वेग से आ रही है, कुछ ना कुछ इसमें वेग है, वेलोसिटी है, और इस बॉल का अपना एक मास है, तो मास इंटू वेलोसिटी बराबर पी यानी संवेग। इसमें एक संवेग है, इस बॉल में क्या है, एक संवेग है जो कि v इंटू एम होता है। अब यह संवेग जो है अगर एकाएक उस पर लगाकर अगर संवेग को शून्य कर दिया जाए, ये जो संवेग है यह शून्य कर दिया जाए, तो वेलोसिटी को एकाएक अगर उस बॉल पर लगा के उस वस्तु को रोक दिया जाए तो मास तो उसमें रहेगा ही रहेगा। वेलोसिटी को आप भले ही रोक दिए हैं, वेग को रोक दिए, लेकिन मास रहेगा, जिसके कारण से एकाएक या तो चोट लग जाएगा या तो, तो हाथ से फोर्स अधिक हाथ पर लगने के कारण बॉल छिटक भी सकता है, जिसके कारण से एकाएक संवेग को कंट्रोल नहीं करके खिलाड़ी अपने हाथ को पीछे की ओर मूव कर लेता है ताकि समय ज्यादा मिल जाए, और जब समय ज्यादा मिल जाएगा तो उसे बल कम लगाने की आवश्यकता पड़ेगी। क्लियर? तो हो सकता है कि उसे कम बल लगाने की आवश्यकता पड़ती है। थोड़ा सा इसको फॉर्मूले फॉर्म फॉर्मूला के रूप में अगर यदि जो देख लेते हैं तो F बराबर क्या होता है हमारा, F बराबर होता है संवेग में परिवर्तन की दर, संवेग में परिवर्तन की दर को ही कहा जाता है फोर्स, बल कहा जाता है। अब F बराबर हम कर सकते हैं डेल्टा P, हम कह सकते हैं F बराबर हम कह सकते हैं डेल्टा P बटा डेल्टा T के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, यानी संवेग में परिवर्तन बटा T हो गया, प्रति इकाई समय में परिवर्तन हो रहा है संवेग में, इसी को कहा जाता है। अब जब इसका मान अगर अधिक रहेगा, टाइम अगर अधिक लगेगा तो फोर्स बहुत कम लगाने की आवश्यकता पड़ेगी, इसीलिए तो टाइम बढ़ाता है खिलाड़ी की फोर्स कम लग सके। और जब यह टाइम कम लगेगा तो फोर्स क्या होगा, अधिक लगेगा। देखिए F के बीच में क्या संबंध है, बटा डेल्टा टी, तो एक बटा टी यानी इसका F का व्युत्क्रमानुपाती टी होता है, ई बढ़ेगा तो ई वाला घटेगा, ई वाला घटे, ई वाला घटेगा तो ई वाला बढ़ेगा। क्लियर? आगे जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या होता है? जड़त्व आघूर्ण का मात्रक होता है किलोग्राम मीटर स्क्वायर के रूप में जड़त्व आघूर्ण को व्यक्त किया जाता है, क्योंकि जड़त्व आघूर्ण बराबर क्या होता है कि पिंड का पिंड का द्रव्यमान, पिंड का द्रव्यमान गुने घूर्णन घूर्णन अक्ष का स्क्वायर। पिंड का द्रव्यमान किलोग्राम में हम लिख सकते हैं, गुने घूर्णन अक्ष को हम आर के रूप में लिख सकते हैं, रेडियस के रूप में लिख सकते हैं, इसका स्क्वायर तो आर एम हो जाता है, यानी किलोग्राम मीटर स्क्वायर के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। आगे है, एक ग्राम और चार ग्राम द्रव्यमान की दो वस्तु एक ही गतिज ऊर्जा से गति कर रही है, उसके रेखीय वेग के परिमाण का अनुपात कितना हो जाएगा? तो देखेंगे गतिज ऊर्जा निकाल लीजिए, गतिज ऊर्जा बराबर वन बटा टू एम वन अब we one का स्क्वायर बराबर हो जाएगा वन बटा two M two V two का स्क्वायर के रूप में व्यक्त करें। ई वाला ई वाला तो कट गया ना, ये और ये तो कट गया, आपका we one का स्क्वायर बटे we to का स्क्वायर बराबर कितना आ गया, आ गया आपका एम टू बटे एम वन के रूप में व्यक्त कर लिए। अब इसको हम एम एम टू और एम वन के रूप में अगर यदि जो लिखेंगे तो हम चार दिया हुआ है, एम टू कितना दिया हुआ है चार ग्राम, चार बट्टा एक लिख सकते हैं, बराबर अगर लिखेंगे तो we one बट्टा we to बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट फोर बट्टा वन। अब इसी को अगर लिखेंगे तो we one बट्टा we to बराबर क्या हो जाएगा टू बट्टा वन, यानी टू इस टू वन के अनुपात में हो जाएगा हमारा अनुपात, रेखीय वेग हो जाएगा। क्लियर। ऐसी तरंगे जिनका ध्रुवीकरण नहीं हो सकता क्या कहलाता है? अब जब इसका ध्रुवीकरण किया ही नहीं जा सकता है, पोलराइजेशन नहीं किया जा सकता है, वह कौन होता है जिसका ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता है? तो ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकने वाला जो आ जाएगा वह हमारा आ जाएगा अनुदैर्ध्य तरंग। ध्वनि तरंग का ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता है, ध्वनि का ध्रुवीकरण नहीं किया जा सकता है तो अनुदैर्ध्य तरंग आ जाएगा। प्रकाश का ध्रुवीकरण किया जाता है, पोलराइज्ड इसको किया जाता है। पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होता है? चंद्रमा का द्रव्यमान लगभग एक बट्टा इक्यासी के बराबर होता है। जब दो किलोग्राम वाले द्रव्यमान पर पांच न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उत्पन्न होने वाला त्वरण क्या होता है? निकाल लेंगे, F बराबर एम ए होता है। अब हमें त्वरण पूछा है, फोर्स दिया हुआ है पांच न्यूटन का, बराबर त्वरण यानी एम भी दिया हुआ है दो किलोग्राम और त्वरण निकालना है, यानी ए बराबर पांच बट्टा टू यानी ढाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हमारा आंसर हो जाता है। क्लियर। देखिए एक बात तय है कि अगर आप ही लोग चाहिएगा तो निश्चित तौर पर इस वीडियो को वायरल कर सकते हैं, इस वीडियो को ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकते हैं, ज़्यादा स्टूडेंट्स के बीच पहुंचा सकते हैं। और हम जानते हैं कि ग्रुप डी का एग्जाम कोई बड़ा लेवल का एग्जाम नहीं है, अगर सीक्वेंशियली तैयारी किया जाए तो इसके लिए कोई खास एप्टीट्यूड बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ता। आप रेगुलर सेट प्रैक्टिस भी अगर कर रहे हैं, इस तरीके के क्वेश्चन को बार बार रिपीट कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर आपके माइंड में वहां पर क्विकली क्वेश्चन बनेगा। निश्चित तौर पर क्विकली क्वेश्चन जब बनेगा, देखिए आजकल क्या है, अभी ज्यादा से ज्यादा लोग क्या कर रहा है कि ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, ऐसे पढ़ लो, वैसे पढ़ लो, ये कर लो, वो कर लो, ये सब चीज ज्यादा हो रहा है। आप उस क्वेश्चन पर फोकस कीजिए जो ग्रुप डी में बार बार पूछा है या अभी का ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग क्वेश्चन है। और ये सब जो हम छांट के आप लोग को क्वेश्चन दे रहे हैं, ये सब ट्रेंडिंग क्वेश्चन है जो कि लगातार आपके बीच हम पहुंचाने का कोशिश करें। तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच पहुंचाइए, ज्यादा स्टूडेंट को बेनिफिट हो सके। एक सीट पक्का ही करना है तो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके, ये चीज आप इसको शेयर करके कर सकते हैं। और माध्यम सिर्फ आप हैं, आपके लिए अगर हम मेहनत करते हैं तो थोड़ा सा इसको शेयर कीजिएगा तो आपका कुछ घट नहीं जाता है और ज्यादा नॉलेज होगा। और इसको बार बार देखने का कोशिश कीजिएगा। और सेशन अगर अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिएगा, क्लियर, ताकि हम और अच्छे वीडियो को आपके लिए बनाते रहें, हर एग्जाम कंपटीशन एग्जाम के लिए बनाते रहें क्वेश्चन को। आगे क्वेश्चन है, 20 न्यूटन का बल 4 किलोग्राम के पिंड पर कार्य कर रहा है तो उत्पन्न त्वरण क्या होगा? ये अभी वही बैठा देंगे, एफ बराबर एम ए। अब एफ का मान दिया हुआ 20 न्यूटन बराबर एम का मान 4 किलोग्राम, एक्सेलरेशन निकालना है तो 5 हो जाएगा, ए बराबर 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के रूप में हो जाएगा त्वरण। आगे है 20 किलोग्राम वजन का एक लड़का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे जाती हुई लिफ्ट में खड़ा है तो उसका आभासी भार क्या हो जाएगा? तो उसका आभासी भार जो होगा वह 0 न्यूटन का हो जाएगा, क्योंकि लिफ्ट में जब लिफ्ट नीचे की ओर त्वरित हो रही है तो भारहीनता की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, मतलब अपने भार से कम भार उसको महसूस होता है। इसी को अगर फॉर्मूला बेसिस अगर यदि जो देखें तो हम जानते हैं कि m बराबर दिया हुआ है 50 किलोग्राम दिया हुआ है, g बराबर दिया हुआ है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। क्लियर है, कोई दिक्कत इसमें? एक्सेलरेशन बराबर भी होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब हम लोग फॉर्मूला पर बैठाएंगे तो m g minus R resultant की बात करेंगे, रिजल्ट क्या आएगा? रिजल्टेंट बराबर एम ए होता है। अब देखेंगे M G minus M A बराबर हो जाएगा आर, एम को कॉमन ले लेंगे, जी माइनस ए हो जाएगा बराबर आर हो जाएगा, रिजल्टेंट हो जाएगा, लिख देते हैं रिजल्टेंट। रिजल्ट क्या आ जाएगा जो देखेंगे, एम बराबर क्या है दिया हुआ हम लोग का 50 न्यूटन, जी बराबर 9.8 माइनस 9.1, एक्सेलरेशन भी इतना ही दिया हुआ है बराबर आर। अब इसको इससे घटा देंगे तो ये तो मान शून्य हो जाएगा, यानी 50 गुना शून्य हो जाएगा, क्लियर, बराबर आर। अब रिजल्ट हमारा क्या आ जाएगा, जीरो न्यूटन आ जाएगा, क्लियर। और इसको इतना नहीं करेंगे तो डायरेक्ट रखेंगे कि लड़के का आभासी भार लिफ्ट पर नीचे की ओर त्वरित हो रही है तो कम महसूस करेगा, जीरो न्यूटन का महसूस करेगा, क्लियर।
दिया गया वेग समय ग्राफ का कौन सा भाग शून्य, ये सब बड़ा ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, बार बार आपको कह रहे हैं ये सब क्वेश्चन निश्चित तौर पर आएगा, कोई ना कोई देख लीजिएगा फेज में किसी न किसी शिफ्ट में निश्चित तौर पर ये सब क्वेश्चन देखने को आपको मिलेगा, इसलिए बार बार हम रिपीट कराने की कोशिश आपको कर रहे हैं। इस क्वेश्चन को बार बार देखिए, बार बार रिपीट कीजिए, क्योंकि एक बात जान लीजिए कि एक बार स्टेटस बदलना है। अगर ये सब क्वेश्चन को रिपीट हम करते रहें तो निश्चित तौर पर सफलता मिलेगा और स्टेटस बदलेगा। वो स्टेटस जो व्हाट्सएप पर स्टेटस बदलते हैं ना, वो रियल स्टेटस नहीं है, वो दिखाने के लिए स्टेटस है। रियल स्टेटस तब है जब किसी न किसी एक चीज में आप रिजल्ट ले लीजिए। निश्चित तौर पर ये किसी न किसी फेज के किसी न किसी शिफ्ट में ये सब क्वेश्चन काफी, ये सब वीवीआई क्वेश्चन है, ये सब निश्चित तौर पर किसी न किसी, याद रखिएगा कि हम आपको बोले थे कि ये सब क्वेश्चन आएगा, निश्चित तौर पर आएगा। हाँ, अब टर्म थोड़ा सा अलग रहे, मान लिया जाए यही ग्राफ अगर ऊपर की ओर सीधे दिया हुआ रहे तो ये अलग चीज है कि ग्राफ, ग्राफ चेंज हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन आपको प्रारूप यही मिल जाएगा। तो शून्य त्वरण या मंदन को दर्शाता है, कौन सा इसमें वैसा ग्राफ है, कौन सा आंकड़ा है जो शून्य को दर्शाएगा। देखिए अब इधर वेग दिया हुआ है, इधर समय दिया हुआ है, तो वेग में परिवर्तन की दर को समय कहा, वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। प्रति इकाई समय में वेग में परिवर्तन होगा। देखिए प्रति इकाई समय में क्या जा रहा है, वेग बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, यहाँ पर जाके बी पर आके स्थिर हो गया, यहाँ पर आके स्थिर हो गया। अब यहाँ पर स्थिर ही जा रहा है, समय के साथ वेग क्या हो रहा है, स्थिर ही जा रहा है, और सी पर, सी तक स्थिर है, और उसके बाद सी से डाउन होना शुरू हो गया है। क्लियर, त्वरण डाउन होना शुरू हो रहा है। तो त्वरण जो है स्थिर कहाँ रहा है, बी और सी पर, बी और सी पर त्वरण स्थिर रहा है, अतः शून्य त्वरण यहाँ पर हो जाएगा या तो मंदन की स्थिति यहाँ उत्पन्न हो जाएगी। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी और सी पर त्वरण शून्य या मंदन हो जाएगा। आगे पांच मीटर प्रति सेकंड की दर से गतिशील एक कण की ऊर्जा दिया हुआ 125 जूल, तो कण का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, कण का द्रव्यमान कितना हो जाएगा। तो हम लोग जानते हैं ना, गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी बराबर फॉर्मूला होता है वन बटा two M V square. Kinetic energy का मान दिया हुआ है 125 जूल दिया हुआ है, एक बटा टू अगुने एम का मान दिया हुआ है नहीं, द्रव्यमान निकालना है, we square पांच का स्क्वायर कर लीजिए। क्लियर। अब 125 गुना दो बराबर एम गुना पच्चीस लिख सकते हैं। पच्चीस पचे पच्चीसा से एम बराबर पांच दूना दस किलोग्राम आंसर हो जाएगा। क्लियर? कोई दिक्कत? बार बार रिपीट करने का कोशिश कीजिएगा, ये सबको रिवीजन करने का कोशिश कीजिएगा, यही सब क्वेश्चन निश्चित तौर पर ग्रुप डी में देखने को मिलेगा आपको। ध्वनि का वेग निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? तो उसके तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है ध्वनि का तरंग। किसी पाइप लाइन के केंद्र पर स्थित किसी कण का वेग कितना होता है, क्या हो सकता है? तो यह अधिकतम हो सकता है। और यह अधिकतम क्यों होता है? क्योंकि श्यानता गुण के कारण ऐसा होता है। पूछ देगा क्यों ऐसा होता है, तो श्यानता विस्कस प्रॉपर्टी के कारण, श्यानता गुण के कारण। क्लियर? चलिए आगे है, घूमते हुए घूमते हुए सेप्ट से धागे से बंधी हुई एक गेंद का एक समान गति पर घूमती है। सेप्ट को अचानक रोक दिया जाए, बचपन में घुमाए होंगे, रस्सी को बांध के अंगुली पर घुमाए होंगे कि अगर उसको घुमाना एकाएक रोक देते हैं, अचानक रोक देते हैं तो गेंद क्या हो जाता है, गेंद पर क्या फर्क पड़ता है? तो कोणीय वेग जो होता है ना, कोणीय वेग, एंगुलर वेलोसिटी जो होता है वह क्या हो जाता है, घट जाता है, जिसके कारण से हमारा उंगली की तरफ वह धागा आना शुरू हो जाता है और उंगली में लपटाना शुरू हो जाता है। क्लियर? 20 किलोग्राम की वस्तु को जमीन से एक मीटर के ऊपर की ऊंचाई पर अगर आप उठाए रखने रखें तो आपके द्वारा कितना किया गया कार्य है? बल्कि रात भर आप उसको उठाए हुए रखिए, आप उसको रात भर कितनों किलोग्राम का हो रात भर उठाए रखिए, कार्य आप कब कहेंगे, कार्य आप कब कहिएगा? तो जब हम बल लगाए और बल की दिशा में उसको विस्थापित कर पाए, तो बल अगुने विस्थापन, अगर बल लगा के किसी वस्तु को अगर विस्थापित कर पाए तो निश्चित तौर पर मेरे द्वारा किया गया कार्य होगा। और जब विस्थापन हुआ ही नहीं, वहीं पर हम रातों भर खड़ा रख ले रह गए तो मेरे द्वारा किया गया कार्य जीरो जूल होगा, शून्य होगा, कोई काम हम नहीं कर पाए। एक लड़के का भार 300 न्यूटन का है, एक मकान की दूसरी मंजिल जिसकी ऊंचाई 7 मीटर है तक चढ़ने के बाद वह वापस आ जाता है, वह कितना कार्य किया है? अरे भाई, कार्य हम किसको कहे थे? कार्य कहे थे बल लगाए और अगर उसको विस्थापन कर पाए तो मेरे द्वारा किया गया कार्य है। तो हमने बल भी यहाँ पर लगाया हुआ है और विस्थापन भी किया, कितना किया? तो सात मीटर की ऊंचाई पर देखिए गए, सात मीटर की ऊंचाई पर छत पर हम चढ़े और 300 न्यूटन का फोर्स लेके, पिंड लेके, वस्तु को लेके ऊपर चढ़े और ऊपर चढ़ने के बाद गारत क्या हम कर दिए, गोबर क्या कर दिए कि फिर से उसको नीचे लाके वही स्थान पर हम रख दिए जहां से हम शुरू किए थे। तो क्या विस्थापन हुआ? जहां से उठाए थे उस वस्तु को वहीं पुनः ऊपर जाके ऊपर गए जहां तक ठीक था, कार्य किए हम, क्लियर, यहां तक कार्य किए, लेकिन वापस फिर आके वही स्थान पर रख दिए, तब हमारा कार्य हो गया गोबर, यानी हमारा कार्य हो गया शून्य। क्लियर। चलिए, 10 किलो के एक पिंड को 30 मीटर की ऊंचाई पर ले जाकर फिर उसी स्थान पर ले आए, लीजिए उसी स्थान पर ले आए तो कार्य क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, कार्य हमारा शून्य हो जाएगा। आगे है, एक उड़ते हुए चक्के की प्रति सेकंड घूर्णन किससे मापी जाती है? उड़ते हुए स्ट्रैबोस्कोप के द्वारा मापी जाती है। एनीमोमीटर क्या होता है? हवा की चाल, हवा की चाल। बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है बैरोमीटर। हाइग्रोमीटर आर्द्रता, सॉरी हाइग्रोमी, हाँ हाइग्रोमीटर आर्द्रता को मापा जाता है, हाइग्रोमीटर आर्द्रता को मापा जाता है। क्लियर। आगे है, एक फ्लाई व्हील एक समान कोणीय त्वरण के साथ घूम रहा है, इसके कोणीय वेग में 10 सेकेंड में 20 पाई रेडियन प्रति सेकेंड से 40 पाई रेडियन प्रति सेकेंड में वृद्धि हो जाती है। इस अवधि में वह कितनी बार घूमेगा या कितनी बार घूमता है? तो देखेंगे घूर्णन की गति का प्रथम समीकरण लगाएंगे, घूर्णन गति का पहला समीकरण लगा देंगे। पहला समीकरण क्या लगाएंगे, तो इसको हम लिखेंगे ओमेगा बराबर omega final plus D T के रूप में व्यक्त करेंगे। क्लियर। अब देखेंगे तो देखेंगे ओमेगा दिया हुआ है हमारा, कितना दिया हुआ है, 40। ओमेगा कितना दिया हुआ है, 40। ये ओमेगा फाइनल और ओमेगा इनिशियल, इनिशियल दिया हुआ है। क्लियर। तो देखेंगे यहां पर 40 पाई बैठा देंगे मान, और यहां पर 20 पाई और प्लस डी गुना टी का मान हमारा दिया हुआ है 10 सेकेंड, टी का मान 10 सेकेंड। तो टी का मान निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको इसे घटाएंगे तो 20 पाई बच गया बराबर डी बट्टा 10 ले आए, 10 दूना 20, यानी डी बराबर कितना हो गया 2 पाई, डी बराबर कितना हो गया 2 पाई। अब घूर्णन गति के द्वितीय गति से कोणीय विस्थापन निकालेंगे, द्वितीय गति से घूर्णन गति के घूर्णन गति के द्वितीय नियम से, नियम से, द्वितीय नियम से, तो omega P T plus half D T square के रूप में व्यक्त कर लेंगे। अब प्रारंभिक है, ओमेगा प्रारंभिक या इनिशियल भी इसको कर सकते हैं, इनिशियल कर दीजिए, इनिशियल, क्लियर। 20 पाई गुना टी कितना हो जाएगा 10 प्लस हाफ और डी, डी का मान हमारा आया है 2 पाई और गुना टी स्क्वायर यानी दादा है के 100 हो जाएगा। इससे इससे कट गया और ये वाला 200 पाई प्लस कितना हो जाएगा 100 पाई बराबर कितना हो गया 300 पाई। अब एक चूंकि एक चक्कर में 2 पाई, चूंकि एक चक्कर में 2 पाई यानी 360, एक पाई का मान कितना होता है 180, तो 2 पाई का कितना होगा 360 डिग्री का कोण बनता है, का कोण बनता है। क्लियर है? 2 पाई का कोण कितना 360 डिग्री का बनता है। तो चक्करों की संख्या निकाल लेंगे, चक्करों की संख्या यहां पे निकाल लेंगे तो हो जाएगा कितना 360, सॉरी तीन सौ, तीन सौ पाई अब बट्टा कितना हो जाएगा 2 पाई, निकाल लेंगे तो कितना हो जाएगा 100, पाई से पाई कट गया, आई वाला निकल गया 150। अतः चक्करों की संख्या कितना निकल गया 150। क्लियर? तो ये 50 क्वेश्चन का धारा प्रवाह हमारा टेस्ट सीरीज खत्म होता है। आपसे यही उम्मीद है कि आप इस सेशन को देखिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए तथा इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करने का कोशिश कीजिए ताकि kesariya competition class हमारा एक विशाल परिवार बन सके, अच्छा परफॉर्म कर सके और आप लोगों को सफलता प्राप्त करने में मददगार साबित हो सके। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए टेस्ट सीरीज और आप तैयारी चरमोत्कर्ष पर रखिए क्योंकि फेज टू फेज अब एग्जाम शुरू हो चुका है। तो आप हमेशा अपने से बड़ों का सम्मान कीजिए, माता पिता का हमेशा सम्मान कीजिए। क्लियर? चलिए, आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद।